आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अर्शी अंसारी। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम खबरें। 2024 में मोदी जी को झोला टंगा कर जाना ही पड़ेगा, यूबीटी। एक चाय वाला देश का प्रधानमंत्री बना, ये कांग्रेस की देन, नाना पटोले। पटना में चल रहा फोटो सेशन, अमित शाह। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। 2024 में मोदी जी को झोला टंगा कर जाना ही पड़ेगा, सामना में बताया दो चार सौ पचास सीटों पर विश्व की जीत का प्लान। जी हाँ, पटना में विपक्ष दलों की बैठक से हो रही अगले आम चुनाव में एनडीए के विजयी रथ को कैसे रोका जाए, बैठक में इसको लेकर मंथन होगा। जी हाँ, विपक्षी दलों की बैठक में कांग्रेस, राजद, जदयू, NCP, टीएमसी, शिवसेना यानी यूबीटी समेत कई दल शामिल हो रहे हैं। जी हाँ, बैठक से पहले शिवसेना यूबीटी का बयान सामने आया है। मतदाताओं में पैदा करना होगा विश्वास। जी हाँ, शिवसेना यानी यूबीटी ने अपने मुख्य पत्र सामना में छपे एक सांप्रदायिक में कहा कि अगर 2024 के बाद लोकतंत्र को जीवित रखना हो तो राजनीतिक दलों को मतदाताओं के बीच विश्वास पैदा करने के लिए राष्ट्रीय हित में बड़ा दिल दिखाना होगा। जी हाँ, सभी दल एक साथ आएंगे तो मतदाताओं में विश्वास पैदा होगा। आप और बीआरएस को नसीहत। जी हाँ, सामना में आगे लिखे, लिखा है कि आम आदमी पार्टी यानी आप और के चंद्रशेखर राव के नेतृत्व वाली भारत राष्ट्र समिति यानी बीआरएस की राष्ट्रीय महत्वाकांक्षाएं हैं, लेकिन इसे अप्रत्यक्ष रूप से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तानाशाही को समर्थन मिलेगा। इस दोनों पार्टियों को अलग-अलग राज्यों में कांग्रेस और बीजेपी के सीधा मुकाबला होगा। लोकतंत्र स्वतंत्र संकट में है। जी हाँ, अपने सियासी विरोधियों को सांस भी नहीं लेने देना, तमाम सरकारी संस्थाओं का दुरुपयोग करके विरोधियों को खत्म कर देना, ऐसा मोदी और उनकी पार्टी का दृढ़ मत है। जी हाँ, इसलिए हमारे देश की अवस्था दिन प्रतिदिन चिंताजनक होती दिखाई दे रही है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी और उसके लोगों को ये वैसे नहीं लगती। जी हाँ, एक चाय वाला देश का प्रधानमंत्री बना, ये कांग्रेस की देन. मोदी पर ये क्या बोल गए महाराष्ट्र अध्यक्ष नाना पटोले। जी हाँ, महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने आज यानी 23 जून शुक्रवार पीएम नरेंद्र मोदी को लेकर एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि बयान तब दिया जाता है जब बिहार की राजधानी पटना में 15 राजनीतिक पार्टियों पर एक साथ 2024 लोकसभा चुनाव की राजनीति तैयार कर रही है। इस बात पर वे विचार कर रही है कि अगर पीएम नरेंद्र मोदी को गद्दी से हटाया गया तो किस तरह देश भर में हर बीजेपी उम्मीदवार को विरोध में एक विपक्षी उम्मीदवार ही सामने रखे जाना चाहिए। जी हाँ, लेकिन ऐसा कैसे संभव है अगर तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव और वंचित बहुजन आघाड़ी के प्रमुख प्रकाश आंबेडकर साथ मिलकर महाराष्ट्र के मराठवाड़ा में चुनाव लड़ने का मन बना रहे हो और कांग्रेस NCP के लिए चुनौती बड़ी करने जा रही हो। बिहार में विपक्षी दलों का महामंथन, महाराष्ट्र में नाना पटोले का पीएम पर बोल बच्चन। जी हाँ, पटना में चल रहे विपक्षी दलों के महागठबंधन बनाने के लिए इस महाजुटान में कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी है। महाराष्ट्र से पीएम मीटिंग अटेंड करने NCP प्रमुख शरद पवार और शिवसेना यानी यूबीटी प्रमुख उद्धव ठाकरे भी गए हैं। शरद पवार के साथ NCP कार्यकारी अध्यक्ष सुप्रिया सुले और प्रफुल्ल पटेल है। उद्धव ठाकरे के साथ संजय राउत, आदित्य ठाकरे और अंबादास दानवे है। इन सबकी पृष्ठभूमि में महाराष्ट्र कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने पीएम मोदी को लेकर बयान दिया है। जी हाँ, कांग्रेस नहीं होती तो चाय वाले नरेंद्र मोदी नहीं बन पाते। जी हाँ, नाना पटोले ने आज सोलापुर में मीडिया संवाद में कहा कि कांग्रेस के कमजोर होने का मतलब है देश में लोकतंत्र का कमजोर होना। महाराष्ट्र भर में फिरता रहता हूँ, कल्याण डोंबिवली जैसी जगहों में भी जहाँ बीजेपी की स्थिति मजबूत है, लोगों के दिलों में यही भावना है। राज ऋषि शाहू महाराज, महात्मा फूले, बाबा साहेब आम्बेडकर के विचारों पर चलने वाली पार्टी कांग्रेस ही है। लोग कहते हैं कि कांग्रेस ने साठ सालों में क्या किया? जवाब है कि कांग्रेस ने राज किया, इसलिए आज एक चाय वाला भी देश का प्रधानमंत्री बन सका है। जी हाँ, नाना पटोले ने कहा कि हर राज्य की बीजेपी विरोधी पार्टियों को आज पटना में सभा हो रही है। बीजेपी के विरोध में लोगों के मन में नाराजगी है। 2019 में जो वादे किए गए थे वे पूरे नहीं हुए। देश में संवैधानिक व्यवस्था कमजोर हो रही है, लोकतंत्र कमजोर हो रहा है। अमित शाह का विपक्षी दलों की बैठक पर तीखा हमला, पटना में चल रहा फोटो सेशन। जी हाँ, देश में अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव 2024 में बीजेपी से मुकाबले करने के लिए संयुक्त रणनीति बनाने के लिए विपक्षी नेताओं की बैठक बिहार की राजधानी पटना में चल रही है। जी हाँ, इस मीटिंग में 15 से अधिक विपक्षी पार्टियों के प्रमुख ने शिरकत की है। इस बीच केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू में से विपक्षी दलों की महागठबंधन पर तीखा हमला बोला। जी हाँ, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू के भगवती नगर इलाके में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि आगामी लोकसभा चुनाव दो में मोदी को हराने के लिए सारे विपक्षी एकजुट है। 2024 में भाजपा की 300 से ज्यादा सीट आनी तय है। एक बार फिर नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। उन्होंने कहा कि कहा है कि विपक्षी दलों के नेता चाहे जितने भी बैठकें कर ले, लेकिन एक साथ आने वाले नहीं है। उन्होंने विपक्षी दलों के महामंथन पर तंज कसते हुए कहा कि पटना में आज एक फोटो सेशन चल रहा है। एक मंच पर सारे विश्व विपक्ष के नेता आ रहे हैं। वे संदेश देना चाहते हैं कि हम बीजेपी सीपीएम नरेंद्र मोदी जी को चुनौती देंगे। मैं विपक्ष पार्टियों के नेताओं को कहना चाहता हूं कि चाहे कितना भी हाथ मिला लो, लेकिन आप एक साथ नहीं आ सकते।
आ भी गए तो 2024 में मोदी का 300 से ज्यादा सीटों के साथ आना तय है। इसी तरह की दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से फिर कराएंगे आपका रूबरू। तब तक के देखते रहिए MNS न्यूज नेटवर्क। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।